कहते हैं, ज़िंदगी में अगर कुछ करना है, कुछ पाना है, कुछ नया करके दिखाना है, अपना इतिहास बनाना है तो कुछ अच्छा करना होगा, कुछ नया करना होगा। नौकरी को छोड़कर बिजनेस में आना होगा, नौकरी को छोड़कर बिजनेस में आना होगा। Hello friends, this is Jini here. Today I am going to tell you about affiliate marketing and the history of affiliate marketing. मैं अपने पिछले प्रीवियस वीडियो में आपको बता चुकी हूँ कि Affiliate Marketing होता क्या है, बट फिर भी एक बार इन शॉर्ट मैं फिर से डिस्क्राइब करूँगी कि Affiliate Marketing होता क्या है। Affiliate Marketing वो चीज़ है, अगर कोई कंपनी का प्रोडक्ट हम खरीदते हैं और उसी कंपनी के प्रोडक्ट को हम तीसरी पार्टी को, थर्ड पर्सन को सेल करते हैं, तो हमें कंपनी अपने प्रोडक्ट को बेचने पर कुछ परसेंट का कमीशन देती है। This is called affiliate marketing. यही होता है Affiliate Marketing में। दोस्तों, अब हम जानेंगे कि Affiliate Marketing कब, कैसे और किसने लाया, इसके पीछे लाने का मकसद क्या था। क्या हम पहले भी Affiliate Marketing करते थे और करते थे तो किस तरीके से करते थे, ये अब मैं आज आपको बताने वाली हूँ। सी, Affiliate Marketing पहले भी की जाती थी, Affiliate Marketing पहले भी की जाती थी, लेकिन ऑफलाइन तरीके से की जाती थी। जैसे अगर मैं दुकान, कोई भी दुकान से एक वस्तु खरीदती हूँ, फॉर एग्जांपल मैं बताऊँ तो सपोज़ मैंने एक दुकान से ये पेन खरीदा और इस पेन को मैं अपने थर्ड पार्टी को बेच देती हूँ, किसी तीसरे इंसान को बेच देती हूँ, या फिर उस पर्सन को बोलती हूँ कि सेम आपको अगर ये पेन चाहिए तो जहाँ से मैंने ख़रीदा उसी दुकान में जाके आप ख़रीदिए। तो उस दुकानदार हमें, वो दुकानदार हमें कुछ परसेंट का कमीशन देता था। यही होता था पहले Affiliate Marketing, इसे ही Affiliate Marketing कहा जाता था पहले। बात अलग थी, थी बात अलग थी कि हम आ, नाम से नहीं जानते थे कि इसे Affiliate Marketing कहते हैं, लेकिन वो पहले पूरी ऑफलाइन तरीके से होती थी, बट आज ऑनलाइन तरीके से Affiliate Marketing होने लगी है। अब बात आती है कि Affiliate Marketing लाया कौन है। लोगों का मानना ये है कि Amazon company Affiliate Marketing को, Amazon कंपनी ने Affiliate Marketing की शुरुआत की है, Amazon कंपनी ने Affiliate Marketing को लाया है। तो मैं आपको बता दूँ ये गलत है। Amazon कंपनी ने Affiliate Marketing को लेकर नहीं आया। Affiliate Marketing को शुरू करने के पीछे एक बहुत बड़ा मकसद था, जो कि लोगों की फाइनेंशियल कंडीशंस को सुधारना था और लोग Affiliate Marketing से कुछ सीख सके वो उन्हें बताना था। Affiliate Marketing की शुरुआत सन 1989 में, उन्नीस सौ उन्नबे में William J Tobin सर ने की थी। उनके द्वारा Affiliate Marketing की शुरुआत की गई। उनका एक ही मकसद था, उनका एक ही मॉडल था। उन्होंने एक ऐसे मॉडल को एक ऐसे मॉडल को उन्होंने लॉन्च किया जिसके थ्रू लोग सीख सके, कुछ अर्न कर सके, कुछ पैसे कमा सके, कुछ कमीशन प्राप्त कर सके। और इस मॉडल को लोगों ने बहुत सहारा, सहा, सहारा, सराहा और बहुत ज़्यादा इस मॉडल की तारीफ़ की। ये उनके लिए सौभाग्य की बात रही। ये William J Tobin सर के लिए बहुत सौभाग्य वाली बात थी कि लोग इस मॉडल को बहुत ज़्यादा अच्छे से पसंद कर रहे थे। अब उसके बाद अब बात आती है कि Affiliate Marketing की शुरुआत तो हो गई, लेकिन क्या हर किसी, पूरे वर्ल्ड में क्या ये चीज़ अब इस चीज़ से Affiliate Marketing से लोग अवेयर हुए? तो अब Affiliate Marketing से अवेयर कराने के लिए सन नाइन्टी, सन उन्नीस सौ छियानवे में Amazon कंपनी ने एक एसोसिएट प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया। सन 1996 में Amazon कंपनी ने एक एसोसिएट प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया। उसके थ्रू लोगों को इस Affiliate Marketing के बारे में पता चला और लोग Affiliate Marketing के बारे में अवेयर हुए कि Affiliate Marketing होता क्या है। उसके बाद से लोगों में क्रेज़ बढ़ गया कि Affiliate Marketing करना है और इसके बेनिफिट क्या होते हैं वो वो लोग जानने लगे थे। उसके बाद से Affiliate Marketing करना स्टार्ट हो गया। और Amazon एक ऐसी कंपनी थी, फर्स्ट ऐसी कंपनी थी जिसने Affiliate Marketing करना स्टार्ट किया था। उसके बाद से मार्केट में बहुत सारी कंपनियाँ आने लगी। मार्केट में बहुत सारी कंपनियाँ अवेलेबल हैं आज भी Affiliate Marketing करने के लिए, जैसे फ्लिपकार्ट है, Amazon है, ट्वेंटी फाइव डॉलर वन है, फिर सोफीफाई है, लीड्स आर के, बहुत सारी कंपनियाँ आने लगी और इन सबने भी अपने अपने प्रोडक्ट में Affiliate Marketing करना स्टार्ट कर दिया और अपना अपना कमीशन देना स्टार्ट कर दिया। William J Tobin सर को उस टाइम पे एक William J Tobin सर एक ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्हें नेटवर्क मार्केटर के रूप में जाना गया और उन्होंने इस Affiliate Marketing को बहुत मुकाम तक पहुंचाया और वो आज भी। अब हम बात करते हैं कि क्या Affiliate Marketing फ्यूचर में चलने वाली है। हाँ, फ्यूचर में Affiliate Marketing का ग्राफ कैसा रहेगा, क्या वो अपने एक अपना एक लेवल बना पाएगी? तो वेब एक्सपर्ट्स का कहना है कि टेक्नोलॉजी तो हमेशा अपडेट होते रहती है, टेक्नोलॉजी हमेशा अपडेट होते रहेगी, लेकिन आने वाले सालों में Affiliate Marketing एक ऐसी मार्केटिंग होगी जो सोशल मीडिया के थ्रू अपना बहुत अच्छा मुकाम बनाने वाली है और हंड्रेड परसेंट के ग्राफ पे लेकर जाएगी। और Affiliate Marketing Affiliate Marketing हर कोई पसंद करेगा, हर कोई करना चाहेगा और हर एक हर एक जगह, हर एक एरिया में अफिलिएट मार्केटर आपको दिखाई देंगे। जाते जाते सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ।
अब पसंद करना है आपको कि आप कैसे Affiliate Marketing, कौन सी कंपनी में Affiliate Marketing करना चाहते हैं, which is best for you, which one is best for you. आप किस कंपनी में Affiliate Marketing करना चाहोगे। जाते जाते सिर्फ इतना कहूँगी, कर कुछ ऐसा कि लोग चाहे बनना तेरे जैसा। कर कुछ ऐसा अपनी ज़िंदगी में कि लोग बनना चाहे तेरे जैसा, कि लोग बनना चाहे तेरे जैसा। Thanks a lot for watching this, thank you. अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो और और भी टॉपिक के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलें। Thank you, thank you so much.